लेटस्ट कबरे पाने के लिए सस्क्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटस्ट कबरे सबसे पहले मौसम विभाग ने भारी बारिश को देखते हुए दावा किया है कि अगर हालत यही रहे तो मुंबई में 2005 जैसी भीशन बारिश हो सकती है बता दे कि 13 साल पहले भारी बारिश ने मुंबई को अस्त व्यस्त कर दिया था जिसके एक बार फिर पुन है लोटने के आसार नजर आ रहे है मुंबई में बारिश ने इसकदर तबाही मचाई है कि छात्रों का स्कूल कॉलेज जानना भी दुभर हो गया है सरकार ने मुंबई के इस भी स्कूल कॉलेज बंद करने का आदेश दिया है मुंबई के कई पुलों के रास्तों पर यातायात काफी प्रभावित है मध्य रेल्वे के एक अधिकारी ने बताया कि घाट को पर पुल के नीचे से लंबी दूरी की और स्थानिय ट्रेनेंग गुजरती है और पिछले सब तहा अंदेरी में पुल गिरने जासी एक गटना से बचने के लिए इसे बंद करने का नर्ण लिया गया बारिश की तबाही से मुंबई के कई स्थानों पर भारी वाहनों के प्रवेश पर रोक लगा दी गई है यहां से किवल हल के वाहनों को ही प्रवेश दिया जा रहा है बता दे कि इस संबंद में मौसम विभाग ने कल सूशना जारी कर कहा था कि महरास्ट्र सहित देश भर के कुल 14 राज्यों में आने वाले 24 घंटों के भीतर भारी बारिश हो सकती है